कक्षा दसवीं के अध्याय सात, प्रश्नावली सात दशमलव दो के प्रश्न क्रमांक नौ, बिंदुओं ए ऋण दो दो और बी दो आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हम क्रम से मान लेते हैं कि ए बी के बिंदु बीच में बिंदु क्रम से पी क्यू आर स्थित हैं, जिनके निर्देशांक x one y one x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री हैं। अब माना कि ये बिंदु पी क्यू आर रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करते हैं, तो विभाजित करने पर यहाँ पे ए बी का मध्य बिंदु क्यू तथा ए क्यू का मध्य बिंदु पी तथा क्यू बी का मध्य बिंदु आर होगा। अब चूंकि मध्य बिंदु के निर्देशांक x one plus x two बटे दो से हम यहाँ पे मान रखें तो ऋण दो धन दो बटे दो और y one plus y two बटे दो से दो धन आठ बटे दो होता है। इसे सरल कर लें तो Q के निर्देशांक यहाँ पर शून्य बटे दो, दस बटे दो प्राप्त होंगे, या इसे लिख सकते हैं शून्य पाँच, कैंसिल कर देंगे हम दो से दस को पाँच बार। इसी प्रकार P के निर्देशांक यदि बिंदु A और Q इस प्रकार से हैं ऋण दो दो और शून्य पाँच, तो इस आधार पर हम लिख सकते हैं ऋण दो धन शून्य बटे दो एवं दो धन पाँच बटे दो। सरल कर लें तो ऋण दो बटे दो एवं सात बटे पाँच प्राप्त होता है। दो से दो कैंसिल करने पर यहाँ पे निर्देशांक ऋण एक एवं सात बटे दो हमें प्राप्त हो जाते हैं। अब हम बिंदु आर के निर्देशांक की बात करें तो यहाँ पे क्रम से Q और B के बीच में स्थित है, तो शून्य पाँच और दो आठ इसके निर्देशांक हैं, तो शून्य धन दो बटे दो लेते हैं एवं पाँच धन आठ बटे दो ले लेते हैं। इसे हम सरल कर दें तो सरल करने पर हमें यहाँ पर दो बटे दो या तेरह बटे दो प्राप्त हो जाता है। दो से दो कैंसिल करने पर हमें प्राप्त होगा एक एवं तेरह बटे दो। तो ये आपने देखा कि किस प्रकार से बिंदु पी क्यू आर के निर्देशांक मध्य बिंदु के निर्देशांक के सूत्र से ज्ञात किए जा सकते हैं।